पलपल नियूज के नियूज रूम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ नदीम अखनम खबर की शुरुआत करने से पहले आप लोगों से एक चोटी सी अप्रील करना चाहता हूं अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको लगतार मिलती रहे बढ़ते हैं खबर की तरफ डेश में सामरदायत्ता के हवा ऐसी चली है कि हर तरफ नफरत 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 परोसरी जा रही है और नफरत ही हमें दिखाए जा रही है, मीडिया चैनलों पर अगर देखें, तो हिंदु मुसल्मान के नाम पर दाड़ी टोपी के नाम पर सिर्फ नफरत परुशने का काम किया जा रहा है, और सदन में भी अब यही देखने को मिल रहा है, क्योंकि सदन में जिस तरीके के ना इसे ले करके हर तरफ चर्चा हो रही है और हर कोई इसके उपर बात करना चाहता है। पर इन खबरों की आड़ में एक इतनी बड़ी खबर दबाई जा रही है जिसके उपर वाकई बात करना लाज़मी बनता है। और जिस तरीके का कदम सैना की तरफ से मुस्लिम समाज के लिए उठाया गया है वो वाकई काबिले तारिफ है तो चलिए तहरे जान लेते हैं कि पूरा मामला क्या है मेजर जनरल सुभाशरन ने उतरपरदेश के देवबन में प्रतिष्टित इसलामी मदर्सा दारूलूम का दौरा किया अपने डेर सो साल के इतिहास में ये पहली बार है जब मदर्सा ने सैना के किसी शीर्ष अधिकारी से मुलाकात की है ADG मेजर जनरल सुभाशरन ने दारूलूम के छातरों से सैना में शामिल होने का आगरह किया मेजर जनरल ने शनिवार शाम दारूलूम का दौरा किया और अपने प्रमुख मुलाना मुफ्ती अबुल कासिम नुमानी से मुलाकात की मुलाना नुमानी ने उन्हें मदर्सा के समरिद संस्कृती इतिहास से अवगत कराया मेजर जनरल ने छातरों को बताया कि मदर्सों से पासाउट होने के बाद विमौल्वी के रूप में सैना में शामिल हो सकते हैं डेकन हिराल के अनुसार सैना के अधिकारी ने मुलाना नुमानी को भगवत गीता की एक प्रती प्रस्तुत की वहीं नुमानी ने जनरल को दारुल उलुम के इतिहास से संबंदित एक पुस्तक दी दारुल उलुम के स्तापना 1866 में महम्मद कासिम नानोत्वी ने यूपी के सहारनपूर जिले के देवबंद में की थी आपको बता दें कि जल्द ही भारतिय सैना में दारुल उलुम के युवा मौलवी धर्मगुरू के रूप में नजर आएंगे उतरपरदेश और उतराखन जौन के भरती निदेशाले के ADG मेजर जनरल डॉक्टर सुभाज शरन ने शनिवार को बताया कि सैना में मौलवी डिग्री धारक युवाओं के लिए धर्म गुरूप बनाने के लिए रास्ते खुले हैं मेजर जनरल डॉक्टर सुभाज शरन ने शनिवार को देवन इसे दारूलूम पहुँच कर ये बात कही दारूलूम के डेर सो साल के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ जब इस दोरान एक दिल्चर्फ घटना भी देखने को मिली दारूलूम के महतमीम मौलाना अब्दुल कासिम नोमानी ने इस पहल की वजह पूछी तो ADG सुभाज शरन ने बताया कि ये पहल प्रधानमंत्री नरिंदर मूदी के सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास के आहवन से प्रेरित है आपको बता दें कि सैना में पंडित, पुजारी, गोर्खा पंडित, मौलवी सुनी और शिया पादरी, ग्रंती और बहुत भिक्षू नुक्त होते हैं इनका काम बटालियन में इस्तित धार्मिक स्थलों में पूजा या इबादत करना होता है इसके लिए शास्तिरी, मौलवी, अत्वा ग्यानी की डिग्री होना अनिवार है पादरी, अभिहरती के लिए इस्तानिय बिश्प के मान्यत्य प्राप्तों होनी चाहिए और इसी तरह महायान भी सम्मंदित अथोरिटी से मान्यत्य प्राप्त बहुत बिख्यू होने चाहिए इस मौके पर मेजर जनरल सुभाशरन ने बताया कि उन्हें हैरानी है कि आज तक दारुलूलूम के किसी भी चात्र ने सैना में धर्मगुरू के लिए आवेदन नहीं किया जबकि सैना में बड़ी संक्या में मौलवी के पदों पर भरती होती है लेकिन ज्यादतर सीटे खाली ही रह जाती है बकौल सुभाशरन सैना भरती निदेशाले की ओर से दारुलूम को सभी महतपूर्ण दिशा निर्देश प्रदान किये जाएंगे जिसे वे युवाओं को सैना में भरती के योग गय प्रशिक्षित कर सकें इसके बाद नुमानी ने भी खुशी जाहिर की डेर सो साल में पहली बार कोई सैना अधिकारी दारुलूम में युवाओं को सैना में करियर की राह दिखाने के लिए पहुँचा है मजभी मामलों की जानकारी रखने वाले नौजवान अब सेना में भी हुनर दिखा पाएंगे केंदर सरकार ने देबन के बाद सुन्नी बरिल्वी मसल के उलेमा से भी संपर्क साधा तो बरिल्वी मसल के 100 से जादा आलिम कामिल लोगों की सूची केंदर सरकार ने मांगी है ऐसे डिग्रीधारा की युवाओं को सैना में धर्मगुरू बनाने की पहल शुरू हो गई बरिल्वी मसल के उलिमा ने प्रधान मंत्री के सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास की सरहाना की सुन्नी बरिल्वी मुसल्मानों का सबसे बड़ा मरकज बरिली को कहा जाता है यहाँ पर बड़े मज़वी रहनुमा ने दुनिया भर में बरेली की पहचान बनाई तंजीम उलिमा इसलाम के राष्ट्रे महसाचीर मौलाना शाहबुद्दीन रजवी ने कहा कि केंद्र सरकार के दूद की हैसियत से सैना के जनरल देबन गए थे जिसका हम स्वागत करते हैं तो दोस्तों आपने देखा के सैना के जनरल दारुलूम देबन का दौरा करते हैं और दारुलूम देबन पहुंच करके मदरसे के पच्चों से मिलते हैं मदरसे के पच्चों के पीच में रह करके उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं मुस्लिम उलिमाओं से मुस्लिम मौलानाओं से मुलाकाद करते हैं उनके साथ किस तरीके का विहवार हुरा है उनके दुख दर्द को बाटने के लिए सैना के जनरल दारुलूम देवन पहुंसते हैं और उस दोरां दारुलूम देवन में मदर्से के बच्चों से मिलने के बा किया वह कबिलेत तारिफ है और जो सरकार में रिखहा जवाना को यह निर्देश लिए वह गुविए कबिलेत कीकत मैं है गुइन ही एलाज है तो वह सेनक चूइवानों की तरफ से हुआ है और उसको मुदी सरकार के सर पर मड़ देना चाहते हैं हमारी गोधी मीडिया के एंकर क्योंकि मैं लगातार देख रहा हूं कि जिस तरीके की बयानबाजी टीवी चैनल पर बैठे एंकर कर रहे हैं और मोधी सरकार को साल अश्रय देनी की कोशिश कर रहे हैं अच्छा काम हो तो मोधी जी को धन्यवाद और जब दे उपर कोई जिम्मेवारी नहीं लेता और अच्छे काम कश्रय मोधी सरकार मोधी सरकार और मोधी सरकार आप लोगों को जानकारी के लिए बता दू कि जो कदम सैना के जवानों सैना के जंडन ने उठाया उसके लिए उन्होंने मोधी सरकार से बात की उसके बात उन्होंने उन्हें ये पर्म Titans दि आप मस्लिम लोगों के बीच में जाएंगे और मस्लिम लोगों से बात करें और यह कर दिया जो मौन्नवी हैं उन्हें सरकारी नौक्री सहनां में दी जाएगी और उनको लेकर ऑफिसर को तन्खा मिलती है वो तन्खा उन्हें दी जाएगी और उन्हें सैना के जवान जो मुस्लिम समाज से हैं उन लोगों को नमाज पढ़ने का काम दरुरुम देबन और बरेलवी मसल के मौल भी करते हुए नजर आएंगे पर एक साप्रदाइक्ता की आग में जोकने की कोशिश की जाती हैं पर जो असल में मुद्दे होते हैं उन असली मुद्दों से दूर कर दिया जाता है और जिनकी तारिफ होनी चाहिए वो तारिफ के हगदार नहीं रहते कोई और आ करके हगदार बन जाता है पर सैना के जनरल नहीं जो कदम उठाया उसको सलाम है और जिस तरीके का अईलान उन्हों ने किया वह वाकई काबिले तारिफ है और जहां कुछ लोग ये कहते हुए नजर आते हैं कि खासकर मदरसों में आतंगवात की शिक्षा दी जाती है आतंगवात की पढ़ाई की जाती है तो जनरल का ये दोरा उन लोग वसीम रिजवी जैसे लोगों के उपर तमाचा है जो मदरसे को मुसलसर टारगेट करते रहते हैं तो जनरल के इस फैसले के बाद मुसलिम समाज में खुशी का वहाल देखने को मिल रहा है और खुशी की लहन दौड़ पड़ी है तो भले ही वो आपको हकीकत से रूबरू कराएं या ना कराएं पर जहां सर दौबर कैसे लगी कमेंड वर्फ में आखर के अपनी राय जरूर दीचिएगा शुक्रिया